मित्रों, इस वीडियो में हम शरीर क्या है, आत्मा क्या है, मन क्या है, बंधन कैसे पैदा होता है और मुक्ति कैसे मिलती है, इन सारी बातों पर चर्चा करेंगे। एक ही वीडियो में संपूर्ण अध्यात्म की बात इसमें होगी और वीडियो के अंत में मुक्ति कैसे मिलेगी इसका व्यवहारिक ज्ञान पर चर्चा होगी। तो इसलिए इसको बहुत ध्यानपूर्वक सुनना है और पूरी ही बात सुननी है और दो तीन बार सुनना है, तभी आपको ये बात समझ में आएगी। पहले जाने शरीर क्या होता है। शरीर होता है भौतिक या व्यवहारिक सत्य और आत्मा होता है पारमार्थिक या पारलौकिक सत्य और मन होता है माया या मिथ्या। शरीर क्षणिक सत्य है, आत्मा शाश्वत शाश्वत सत्य है और मन सत्य नहीं है, वो मिथ्या है। शरीर पंचभौतिक चीज से बना है। शरीर को बनने के लिए माँ बाप का हार्मोन्स का मिलन होगा, उसके बाद उसमें आकाश तत्व, वायु तत्व, पृथ्वी तत्व, अग्नि तत्व, इन चीज़ों का कॉम्बिनेशन होगा और ये शरीर पैदा होगा। उसके बाद शरीर के अंदर ऑक्सीजन डालना होगा, इसके अंदर जल डालना होगा, इसके अंदर अन्न डालना होगा, तभी निर्मित होगा। इसलिए शरीर है भौतिक, क्योंकि ये भौतिक पदार्थों से निर्मित है, पदार्थ से बना है ना, तो इसलिए भौतिक है। भौतिक होने के कारण ये क्षणिक है। भौतिक होने के कारण ये चीज़ पैदा होती है, प्रकट होती है और इसको विलुप्त भी होना होता है, क्योंकि भौतिक चीज़ कभी भी शाश्वत नहीं होगी, सदा वो नहीं रहेगी, क्योंकि भौतिक चीज़ बनेगी पदार्थों से और पदार्थ के अपने नियम होंगे, उनकी सीमा होगी, उनके भीतर की शक्ति धीरे धीरे खत्म होती जाएगी और विनष्ट हो जाएगी। इसलिए शरीर सत्य तो है, दिखाई तो देता है, होता तो है, मगर वो क्षणिक होता है, वो सदा नहीं रहता। इसलिए इस चीज़ को सत्य भी नहीं कह सकते। अब सत्य का क्या अर्थ है? सत्य का अर्थ है जो सदा होता है, जो कभी भी विनष्ट नहीं होता है, जो क्षण क्षण बदलता है। आज एक होता है, कल दूसरा होता है, परसों तीसरा होता है, और पहले नहीं था और बाद में नहीं था और बीच में ही होता है। तो ऐसी चीज़ों को हम आध्यात्मिक भाषा में सत्य नहीं कह सकते। इसलिए शरीर सत्य नहीं है, या कहें व्यवहारिक सत्य है, या कहें आध्यात्मिक भाषा में शरीर होता ही नहीं, शरीर है असत्य।
क्षणिक होने के कारण, भौतिक चीज़ों से बनने का कारण। जन्म से पहले शरीर नहीं था, मृत्यु के बाद भी शरीर नहीं होगा, और बीच में भी जब शरीर होगा तब भी ये परिवर्तनशील होगा। आप जब जब बच्चे थे तब आपका शरीर बिल्कुल अलग था, युवा हो गए बिल्कुल अलग हो गए, वृद्ध हो गए बिल्कुल अलग हो गए। तो परिवर्तन भी हो रहा है और नष्ट भी हो रहा है और पैदा भी हो रहा है। तो इस चीज़ को हम सत्य कह नहीं सकते, क्योंकि इस चीज़ को सत्य कहेंगे तो फिर जो शाश्वत होगी जो चीज़ उसको हम क्या कहेंगे। जैसे आकाश है, वो कभी पैदा भी नहीं होगी, बदलती भी नहीं, नष्ट भी नहीं होती, वो सदा रहती। तो फिर आकाश को हम क्या कहेंगे। इसलिए शरीर को असत्य कहा गया, शास्त्रों में सत्य को असत्य कहा गया, शरीर को असत्य कहा गया, क्योंकि वो क्षणिक है। क्षणिक चीज़ को हम सत्य कह नहीं सकते। और आत्मा ही सत्य है, एक ही सत्य है आत्मा, क्योंकि आत्मा ही सदा रहती है, शाश्वत होती है, न कभी पैदा होती, न कभी उसका मृत्यु होता, न वो पदार्थ से निर्मित है। आत्मा भौतिक चीज़ नहीं है, इसलिए आत्मा को हम प्रयोगशाला में रख के इसका अध्ययन कर नहीं सकते। इसका कोई कलर नहीं होता, इसका कोई आकार नहीं होता। तो आत्मा का अर्थ है जैसे आकाश, अंतर आकाश जो फैला हुआ है, विस्तारित है और सागर जैसा विराट है, सभी जगह फैला हुआ है और शून्य की तरह फैला हुआ है। तो ये होता है आत्मा। तो इसलिए आत्मा ही सत्य होता है। और इसमें मन क्या है फिर? मन न सत्य है न असत्य है, मन न आत्मा है न शरीर है, मन है मिथ्या या कहें माया। इसको शास्त्रों में माया कहा गया, क्योंकि मन का कोई अस्तित्व होता नहीं, इसलिए हम इसको सत्य नहीं कह सकते, असत्य भी नहीं कह सकते, क्योंकि ये क्षणिक भी नहीं है, ये भौतिक चीज़ों से भी निर्मित नहीं है, ये एक व्याख्या द्वारा निर्मित है, ये विचारों के द्वारा निर्मित है। तो विचारों के द्वारा निर्मित होने के कारण ये होती नहीं है, फिर ये है जैसी लगती है, और जो चीज़ होती नहीं फिर है जैसी लगती है उसको कहते हैं वो मिथ्या है। जैसे भूत प्रेत होते नहीं मगर आपको है जैसा लगता है तो मिथ्या हो गया। जैसे आप रास्ते पे चल रहे हो, रस्सी पड़ी हुई है, आपने उसको सांप देख लिया, तो आपका सांप का देखना ये माया है, यही मन है। वहाँ सांप नहीं है मगर सांप जैसा दिखाई दिया, तो जो चीज़ होती नहीं और दिखाई देती है उसको हम कहते हैं वो माया है। इसलिए मन है माया।
और शरीर और आत्मा दोनों के बीच में ये मन का खेल चलता है, बीच में ये माया नृत्य करती है, ये तांडव नृत्य होता है इसका। और इसी के कारण हम भय में, बंधन में पड़ते हैं। मन ही बंधन का कारण होता है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। पहले हम जानें शरीर और आत्मा के बारे में, दोनों के क्या संबंध हो सकते हैं। पहली बात, शरीर और आत्मा दोनों का आयाम ही अलग है। एक ही भौतिक, एक ही अभौतिक, एक ही क्षणिक, एक ही शाश्वत। इसलिए आत्मा और शरीर आकाश और पाताल से भी भिन्न चीजें हैं, वो दोनों कभी मिलेगी नहीं। कहते हैं ना आपको कि आपके आत्मा शरीर के अंदर रहती है और जब आप मरते हो तो आत्मा निकलती है, ये सब झूठ बात है। आत्मा शरीर के अंदर नहीं होती है, शरीर आत्मा में शरीर होता है, क्योंकि आत्मा तो विराट है ना, आत्मा तो सभी जगह, परमात्मा भी आत्मा एक ही बात है, परमात्मा और आत्मा दो नहीं है। आत्मा का अर्थ है जो शून्य आकाश जैसा सभी जगह फैला हुआ है, तो वो एक क्षुद्र शरीर के भीतर कैसे कैद होगी, वो हो नहीं सकती। जैसे आकाश किसी चीज़ के भीतर कैद नहीं होगा, वहाँ आकाश सभी जगह होने के कारण किसी चीज़ के भीतर भी होगा, बाहर भी होगा। तो आत्मा शरीर के किसी अंग में, किसी भाग में छिपी हुई इस तरह होती नहीं है। जैसे मछली होती है सागर में, मछली सागर में होती है, मछली के भीतर सागर नहीं है, है ना। मछली के भीतर सागर कैद नहीं हो जाता है, सागर तो बाहर भी होता है, सभी जगह फैला हुआ है। तो इसीलिए आत्मा सागर की तरह सभी जगह है और हमारा शरीर उसके भीतर एक क्षुद्र चीज है, क्षणिक चीज है। तो आत्मा शरीर के भीतर नहीं होगा, आत्मा के भीतर शरीर होगा, ये बात पहले समझिए। और दूसरी बात ये कि शरीर भौतिक चीज से बनेगा, वो पदार्थ की तरह वो काम करेगा, और आत्मा पदार्थ नहीं है, वो अपदार्थ है, उसको हम छू भी नहीं सकते। आत्मा का रंग भी नहीं होता, आत्मा का आकार भी नहीं होता, आत्मा कोई वस्तु नहीं है, मगर शरीर का रंग होगा, शरीर वस्तु होगा, सभी चीज़, शरीर भौतिक होगा। इसलिए शरीर और आत्मा का दूर दूर तक कोई भी रिश्ता नहीं है, है ना। शरीर और आत्मा, आत्मा को पता ही नहीं होता कि शरीर भी है, और शरीर को भी पता नहीं होगा कि आत्मा भी है। मगर ये दोनों मिलते कैसे हैं, ये अद्भुत बात है। इसलिए मिलते हैं कि आत्मा का होना, आत्मा है, शाश्वत है, सत्य है, और आत्मा के होने के कारण चीज़ें उसके आसपास निर्मित हो जाती है, क्रिएशन हो जाता है, है ना। परमात्मा को कहते हैं ना, वो कलाकार होता है। जब वो होता है, उसके होने के कारण उसके आसपास जो भौतिक चीज़ें हैं वो नृत्य कर लेती है, उसका क्रिएशन हो जाता है, है ना। जैसे भौतिक हमारे दुनिया में भी कोई आपके घर में कोई बड़ा आदमी, आपका घर का मूली बाहर से आ गया घर में, तो घर में सभी को खुशी हो जाएगी। आपका प्रेमी आ गया तो आप खुश हो जाओगे। आप खुश करने के लिए प्रेमी कुछ करेगा नहीं, वो आने के कारण ही आपके भीतर खुशी अपने आप पैदा हो जाएगी, एक क्रिएशन हो जाएगा। आप नृत्य करने लगोगी, आप गाने लगोगी, आपके भीतर कुछ रोमांच पैदा होगा। तो आने के कारण वो करेगा नहीं। ऐसे आत्मा होने के कारण, वो आत्मा तो विराट है, वो तो बहुत बड़ा कलाकार है परमात्मा। तो परमात्मा के होने के कारण जो भी पदार्थ है वो पदार्थ क्रिएशन करने लगेगा। फूल फूलेगा, आदमी पैदा होगा, जानवर पैदा होगा, नदियाँ बहेगी, आकाश में बादल उगेंगे, सूरज उगेगा, चिड़िया गाएगी, ये सभी कुछ नृत्य हो रहा है। आप देखें ये संसार में क्या हो रहा है, ये उत्सव चल रहा है। परमात्मा है, उसके होने के कारण उत्सव चल रहा है। तो इसी सृजना के कारण शरीर क्रिएशन हो जाता है, शरीर पंचभौतिक चीज़ों से निर्मित हो जाता है, अपने आप ही हो जाता है। आत्मा भी उसके भीतर जाकर उसको बनाती नहीं। जैसे प्रेमी आपके भीतर जाके आपको खुश नहीं करेगा, आप अपने आप ही खुश हो जाओगे उसके आने के कारण। ऐसे परमात्मा होने के कारण शरीर पैदा हो जाएगा और शरीर नृत्य करने लगेगा और फूल फूलने लगेगा और सूरज उगने लगेगा, ये सब चीज़ होती रहेगी। तो आप हो, आप कौन हो इसमें? आप शरीर हो कि आत्मा हो? आप अपने को शरीर मानते हो तो आप बंधन में पड़ोगे, आप अपने को आत्मा मानते हो, जानते हो तो आप मुक्त हो जाओगे। तो आप कौन हो इसमें? आपका अर्थ क्या है? आत्मा। आत्मा का अर्थ क्या है? आप खुद, आप खुद शरीर हो कि आप अलग हो, ये बात है इसमें। आप अपने को फैला हुआ विराट निसंग निराकार असंग आत्मा में स्थित होते हो तो आप मुक्त हो गए। और आप आत्मा को जानते नहीं हो और भूल में पड़ गए कि शरीर को ही मान लिया कि ये शरीर ही मैं हूँ, तो फिर आप बंधन में पड़ गए, क्योंकि आप इल्यूजन में पड़ गए, अज्ञान में पड़ गए ना। जो है नहीं आप, उसको आपने मैं मान लिया। शरीर आप नहीं है, आपने मान लिया शरीर को मैं, और शरीर को आत्मा मानना यही मूल भ्रम है। आत्मा को आत्मा जानना यही मुक्ति है। और शरीर को हम आत्मा क्यों मानते हैं, शरीर को हम मैं क्यों मानते हैं, इसका कारण है मन। अब आएगा मन इसमें। मन ही आपको शरीर मैं हूँ बताएगा। मन के कारण ही आप शरीर को मानोगे मैं हूँ, वो उसका कारण होगा मन। इसलिए कहा मन बंधन का कारण है। अब मन क्या है आप इसको देखें पहले। मन शरीर के इंद्रियों द्वारा उत्पन्न एक झूठी इंद्रिय है, झूठ इंद्रिय है। शरीर में पांच इंद्रिय है ना, आप देखिए, आँख है, कान है, नाक है, जिह्वा है, त्वचा है। तो इन इंद्रियों से शरीर ग्रहण कर लेता है। जैसे आँख दृश्य को देखता है, कान आवाज़ को सुनता है, त्वचा स्पर्श को अनुभव करती है। मगर जब ये इंद्रियां बाहर की चीज़ों को अनुभव करती है तो क्या हो जाता है कि भीतर उन अनुभवों का रिकॉर्ड हो जाता है, है ना। वो भीतर अनुभव स्मृति के रूप में भीतर स्थापित हो जाते हैं। जैसे कैमरा होता है, आपने कैमरा ने किसी दृश्य को कैद कर लिया तो भीतर वो चित्र आपका अंकित हो जाएगा, आपके डिवाइस के अंदर चित्र भीतर संग्रहित हो जाएगा। तो ऐसे ही जब आँख से हम देखते हैं, कान से सुनते हैं, ये दृश्य, ये आवाज़, ये स्पर्श, ये रंग, ये रस, रूप जो भी है बाहर के जगत इंद्रियों के द्वारा अनुभव में जो आया है वो हमारे भीतर अंकित हो जाता है, है ना। ये अंकित होने के कारण ये सब चीज़ें भीतर हो, आपके भीतर आएगी और ये जो पैदा होगा इस अंकित होने के कारण वो है मन, है ना। इसलिए जन्म के साथ मन आता नहीं है। मन को पैदा होने के लिए समय लगता है ना। जब बच्चा पैदा होता है तब उसके साथ शरीर होता है और उसने अभी तक आत्मा नहीं जाना। तो बच्चे जब पैदा होते हैं उसको कहते हैं वो लॉ होमलेट है, वो तितर बितर है, अभी उसने जाना नहीं, वो शरीर भी नहीं है, उसने आत्मा को भी नहीं जाना है। इसलिए बच्चा इस स्थिति में होता है, तितर बितर की स्थिति में, और मन बाद में बनेगा, पीछे बनेगा मन। इसलिए मन है बायो प्रोडक्ट, मन का स्वयं का सत्ता नहीं है। अगर मन का स्वयं का सत्ता होता तो जन्म के साथ वो भी आता है, है ना। जैसे शरीर का स्वयं का सत्ता है, क्षणिक है तो भी, तो इसलिए शरीर के सभी अंग जन्म के साथ आ जाते हैं, आँख आ जाती है, कान आ जाते हैं, नाक आ जाते हैं, सभी कुछ आ जाते हैं, मगर मन नहीं आता जन्म के साथ। क्योंकि मन को पैदा होने के लिए वो बायो प्रोडक्ट है ना, बाद में मन बनेगा। जब आँख नाक कान उसकी इंद्रियों के द्वारा वो बाहर का अनुभव करेगा और उसके बाद भीतर जो स्मृतियाँ अंकित होगी, फिर उन स्मृतियों के द्वारा मन बनेगा। इसलिए मन बनने के लिए थोड़ा समय लगेगा और धीरे धीरे मन बनता जाएगा। और मन है स्मृति द्वारा निर्मित विचारों का खेल, और इसीलिए मन कभी नया नहीं होता, क्योंकि मन स्मृति पर आधारित होता है ना। स्मृति का अर्थ क्या होता है? पहले जो आपने जाना सुना उसका अनुभव, वो स्मृति है। इसलिए मन पुराना ही होता है, मन कभी भी नहीं होता। जो चीज़ आपने कभी जाना नहीं, सुना नहीं, उसके बारे में मन विचार नहीं कर सकता। जैसे आपने घोड़ा कभी देखा है या घोड़े के बारे में सुना है, तो आपका मन उस पर चिंतन करेगा, उसकी स्मृति आपके भीतर होगी तो ही मन उस पर काम करेगा। मगर आपने जैसे डायनासोर कभी देखा नहीं, उसका चित्र भी नहीं देखा, उसके बारे में सुना भी नहीं, आपने एक शब्द सुन लिया डायनासोर, तो आपका मन फिर कुछ कल्पना कर नहीं सकेगा। तो इसलिए जो चीज़ भीतर नहीं है स्मृति के रूप में, उसके बारे में मन जान नहीं पाएगा। इसलिए भी आप जाने कि मन होता है झूठ, मन होता है शरीर के इंद्रियों के द्वारा भीतर अंकित जो स्मृति है उसके द्वारा पैदा हुआ जो अनुमान है, जो तर्क है, जो विचार है, वही मन होता है। मन वास्तविक नहीं होता। अगर मन वास्तविक होता तो उस चीज़ के बारे में भी वो अनुमान कर सकता जो उसने देखा नहीं, है ना। अगर सत्य होता तो उन चीज़ों के बारे में भी बात करता। आप अफ्रीका में गए हो तो मन आपको वो सब दृश्य दिखाएगा, आप गए नहीं हो तो अफ्रीका बारे में अफ्रीका के बारे में आप कुछ भी सोच नहीं पाओगे। आप चाइनीज भाषा सीखे हो आपने तो कोई चाइनीज बोलेगा तो आप उसको समझोगे। आपने चाइनीज भाषा सीखी नहीं तो कोई चाइनीज बोलेगा तो आपका मन कुछ समझ नहीं पाएगा। तो इसमें मन का कार्य क्या होता है, मन क्या करता है? मन करता है व्याख्या, मन करता है अनुमान, मन करता है विश्वास। क्योंकि मन खुद जानता नहीं, मन कुछ चीज जानता नहीं, मन न शरीर को जानता न आत्मा को जानता, किसी चीज को भी मन जानता नहीं। न जानने के कारण वो क्या करता है, फिर व्याख्या करता है, अनुमान करता है। मन है विश्वास करता है, मन विश्वास पर टिका हुआ है, क्योंकि मन जान नहीं सकता। क्यों क्यों नहीं जान सकता? क्योंकि मन कुछ वास्तविक है ही नहीं, वास्तविक यंत्र नहीं है ना। अगर वास्तविक होती तो वो जानती, मगर वो जान नहीं सकती। इसलिए मन केवल तर्क करती है, अनुमान करती है। जैसे भगवान क्या है इस पर मन मजे से अनुमान करेगा, विश्वास करेगा, मगर मन कभी भी भगवान को देखेगा नहीं, मन उसको जानेगा नहीं।
तो मन व्याख्या करने वाली व्यवस्था है, विश्वास करने वाली व्यवस्था है, और ये इल्यूजन पर आधारित है। तो जब आदमी पैदा होता है तब वो शरीर पैदा होता है, है ना। तो शरीर पैदा होता है और आत्मा को उसने अभी जाना नहीं, उस बच्चे ने आत्मा को जाना नहीं। तो अभी मैंने कहा कि वो तितर बितर स्थिति में होता है बच्चे, आत्मा अप्रकट है अभी। तो बच्चे की स्थिति है न उसके पास, न वो जानता है मैं आत्मा हूँ, और अभी तक उसने मैं शरीर हूँ ये भी जाना नहीं, क्योंकि मन निर्मित नहीं हुआ। इसलिए बच्चा असमंजस स्थिति में होता है। मगर बाद में जब बच्चा आगे बढ़ता जाएगा, देखेगा, सुनेगा, इंद्रियों के द्वारा जीवन को ग्रहण करेगा, तो उसके भीतर स्मृति बनती जाएगी और उसके भीतर स्मृति के कारण तर्क वितर्क और विचार पैदा हो जाएगा, वो लैंग्वेज सीख जाएगा। लैंग्वेज सीखने के कारण अब मन उसके पास आ जाएगा, वो लैंग्वेज ही मन है। और समाज में आवश्यक होगा मैं को, बच्चे ने मैं को जाना नहीं, तो व्यवहार में जब वो काम करेगा तब उस बच्चे को मैं कहना होगा। मैं नहीं कहेगा तो उसका जीवन आगे नहीं बढ़ेगा ना। बातचीत करने के लिए अपने को मैं कहना होगा, क्योंकि अनेक लोग उसको तू कहेंगे, उसको नोटिस करेंगे, उसको पॉइंटेड करेंगे, तू है बोलेंगे और लोग, और वो भी दूसरे को बात करेगा, दूसको दूसरे को दूसरे से बात करते वक्त वो अपने को अलग करेगा, अपने को भीतर। मगर जब वो भीतर देखेगा अपने को, मैं जैसा कुछ पाएगा नहीं, तो बच्चे को एक परेशानी होगी, क्योंकि मैं कहना आवश्यक है मगर भीतर मैं है नहीं। तो फिर इस स्थिति में मन व्याख्या कर देगा आपको, आपको एक काल्पनिक मैं का केंद्र खड़ा कर देगा, है ना। मन आपको एक काल्पनिक मैं का केंद्र खड़ा कर देगा ताकि आपको दूसरों के साथ बातचीत करने में सहायक हो सके। मगर वो जो मैं मन खड़ा करेगा मैं का केंद्र, वो होगा काल्पनिक, वो वास्तविक नहीं होगा, वो व्याख्या के द्वारा होगा, अनुमान के द्वारा होगा, है ना। जैसे मैं मन मैं की व्याख्या कैसे करता है, मैं मन आपको कहता है कि तुम ये हो, तुम धनी परिवार में पैदा हुए तो कहेगा कि तुम धनी हो, अपने को मानो कि तुम धनी हो। गरीब परिवार में पैदा होते हो तो मन कहेगा आपको कि कह दो कि तुम गरीब हो। हिंदू समाज में पैदा हुए तो कहेगा कि कह दो अपने को तुम हिंदू हो। तुम्हारा नाम रमेश रखा गया तो वो कहेगा कि तुम रमेश हो।
तो इस तरह मन आपको एक झूठा केंद्र बना देगा आपके भीतर, है ना, सामाजिक हिसाब से बनाएगा वो भी। अब धनी हूँ, गरीब हूँ, हिंदू हूँ, मुस्लिम हूँ, डॉक्टर हूँ, नर्स हूँ, इंजीनियर हूँ, पायलट हूँ, ये जो भी मैं ये हूँ करके मैं निर्मित होगा, वो सब झूठे ही, वो सब कल्पना के द्वारा ही होगा ना, वास्तविक नहीं होगा। क्योंकि मैं धनी हूँ कहे कहोगे तो कभी गरीब भी हो जाओगे, तो फिर मैं गरीब हूँ कहना पड़ेगा। तो ऐसा मैं कैसे होगा जो कभी धनी होता है कभी गरीब होता है। और जैसा समाज में आप जन्मे हो उसी तरह के आपको होना पड़ेगा। तो इसलिए ये बिल्कुल काल्पनिक मैं बन जाता है, मगर फिर भी दिक्कत होती रहेगी, क्योंकि आप कहोगे मैं धनी हूँ या गरीब हूँ, हिंदू हूँ या मुसलमान हूँ, रमेश हूँ या गीता हूँ या रमा हूँ या लड़का हूँ लड़की हूँ, ये तो कह, कह, कहोगे, मगर भीतर तो उस केंद्र अनुभव में तो आएगा नहीं, है ना। बाहर तो कहोगे कि मैं सम्राट हूँ या मैं भिखारी हूँ, मगर सम्राट या भिखारी का होना भीतर अनुभव में तो नहीं आएगा, क्योंकि वो मैं तो एक व्याख्या के द्वारा बना हुआ मैं है, उसका तो हाथ पैर नहीं है, उसका तो केंद्र नहीं है। भीतर जाओगे तो कहीं पर मिलेगा नहीं। तो फिर मन आपको ये व्याख्या करेगा, वो कहेगा कि तुम शरीर हो, है ना। अब तुमको कह देगा वो तुम शरीर हो। अब बंधन शुरू हो गया। अब मन, अब काल्पनिक मैंने एक केंद्र पा लिया अब शरीर को। हमको भी ठीक लगता है ये बात, तुम शरीर हो, क्योंकि ये शरीर हमको अनुभव में आता है, इस शरीर का दुख दर्द हमको अनुभव होता है, इसका भूख प्यास, इसकी ठंडी गर्मी, इसका काम क्रोध, इसका लोभ मोह, ये सब हमको अनुभव में आता है। तो हमको भी ये बात ठीक लगती है कि ठीक ही है कि मैं शरीर हूँ। तो फिर हम मान लेते हैं अपने को मैं शरीर हूँ, है। तो इस शरीर का हाथ पैर को वो काल्पनिक जो मैं का केंद्र है वो अपना हाथ पैर मानेगा, इसकी बुद्धि को वो काल्पनिक मैं अपनी बुद्धि मानेगा। तो सारा इस शरीर को वो मानेगा मैं हूँ, ये मेरा हाथ है, मेरा पैर है, मेरा बुद्धि है, मेरा मन है, है ना, ये मेरा घर है, ये मेरी पत्नी है, ये सब वो मानेगा। और मन का भी इसमें दोष नहीं है, क्योंकि मन ने आपको समाज में व्यवहार करने के लिए, बातचीत करने के लिए आपको सुगमता दे दी, आपको केंद्र बना दिया। और मन को पता नहीं है आत्मा के बारे में, मन आत्मा को जान नहीं सकता, क्योंकि आत्मा है सत्य, मन है झूठ, और झूठ चीज सत्य को तो जान नहीं पाएगी।
तो आत्मा को नहीं जानने के कारण मन आपको तुम आत्मा हो ये नहीं बता सकता, वो शरीर हो ही कहेगा, है ना। तो अगर मन आत्मा के बारे में जानता तो वो आपको कहता कि तुम आत्मा हो, मगर वो जानता नहीं शरीर को, और वो क्या करे, मन आत्मा को वो क्या करे, तो फिर वो कहेगा कि तुम शरीर ही हो। और मन खुद ही शरीर के द्वारा निर्मित है, बाई प्रोडक्ट है, शरीर के स्मृतियों द्वारा ही मन बना है, इसलिए मन कहेगा कि आप शरीर ही हो। और यही बंधन है, मन को कहा बंधन का कारण, ये अनिवार्य बुराई है, है ना। ये ये मैं का पैदा होना भी होगा आगे बढ़ने के लिए, और ये आपको बंधन में भी डालेगा। मन से निर्मित काल्पनिक केंद्र मैं को हम मानते हैं आत्मा है, तो फिर ये बंधन हो गया। इस शरीर को मैं कहना या आत्मा कहना एक ही बात है, मैं यानी आत्मा, मगर हमने आत्मा को मैं माना नहीं, हमने शरीर को मैं मान लिया अब ये मन के कारण, तो फिर बंधन में हम पड़ गए। क्योंकि जो चीज़ हम नहीं है उसको हम है मानेंगे तो वो बंधन होगा। हम विराट है, अनंत आकाश जैसे है, और हमने मान लिया कि ये क्षुद्र, ये पाँच छः फुट का शरीर ही मैं हूँ, तो फिर बंधन में हम पड़ गए। जो आकाश में, खुले आकाश में उड़ने वाली कोई चिड़िया है तो उसको आपको उसको आपने लेकर किसी पिंजड़े में रख दिया, तो ऐसे ही स्थिति हो गई। हमने भी इस आत्मा को पिंजड़े में रख दिया, इस शरीर है पिंजड़ा, तो बंधन पैदा हो गया। मगर इसमें बात यह है कि शरीर और आत्मा तो अलग अलग है, हमने शुरू में ही बताया है ना। तो मन बंधन का कारण बन गया। अब इसमें मुक्ति कैसे होगी ये बात जाने। अब इसमें मुक्ति ऐसे होगी, ये जानना होगा कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, ये आपको जानना होगा। और ये आप जानोगे कैसे? आपके पास जानने वाली व्यवस्था तो कुछ है नहीं, आपके पास जानने वाली व्यवस्था वही मन है। तो उसी मन के कारण आपको दोबारा व्याख्या करना होगा। पहले इस मन ने व्याख्या किया था तुम शरीर हो, अब इस आत्मा को व्याख्या करना होगा तुम शरीर नहीं हो, तुम आत्मा हो। तो व्याख्या बदलनी है और मन नहीं जानेगा आत्मा को। तो इसीलिए आपको प्रवचन सुनना है, गुरुओं को सुनना है। श्रवण का महत्व यही है। शास्त्र का अध्ययन करते हैं ना, तो शास्त्र का अध्ययन का क्या अर्थ है कि मन को अब नया व्याख्या दिला दो, मन से नया व्याख्या करवाओ। अब मन से ये व्याख्या करवाओ कि तुम आत्मा हो, आत्मा की बात करो और सत्य क्या है उसका अनुभव करवाओ मन को। तो मन धीरे धीरे, क्योंकि ये झूठ बात है ना, मैं शरीर हूँ, क्योंकि जितना भी आप कहो मैं शरीर हूँ, तो आप शरीर हो नहीं जाओगे। आपका हाथ हाथ पैर कोई काट देगा तो आप कट नहीं जाओगे, है ना। शरीर बीमार हो जाएगा तो आप भी बीमार नहीं हो जाओगे। भीतर आपका हूँपन होता रहेगा। आपका शरीर मसान घाट पर जाएगा, वो बीमारी से छटपटाएगा, तो भी आपके भीतर जो होना है, मैं है, आत्मा है, वो होगी ही, उसको कुछ नहीं होगा। तो मन को नई व्याख्या दिलाना है। वो व्याख्या ये है कि आप आत्मा हो, आप मन नहीं हो। अब ये शास्त्रों के द्वारा, श्रवण के द्वारा ये बात जाननी है। जैसे अभी हमने बात किया, जो ये सब शास्त्र है, इसमें हमने यही बात जाना कि मन कैसे काल्पनिक केंद्र को खड़ा करके आप आपको भ्रम में डालता है। तो मन की गलत व्याख्या क्या है ये आपने जान लिया, और आप आत्मा हो ये बात आपने जानो जान लिया। तो फिर ये शास्त्र आपको मन से नई व्याख्या करवाने के लिए समर्थ होगा और आप धीरे धीरे उस पैटर्न, उस ढांचा को जो शरीर को ही मैं मानते हैं आप, तो धीरे धीरे आप उसको खंडित करते जाओगे। ये पहला भाग है। और इसमें दूसरा भाग ये है, मुक्ति का दूसरा पार्ट ये है कि मन को आप कुछ अनुभव भी दिल, दिला दो। मन ने अभी तक आत्मा को जाना नहीं, मन कभी भी आत्मा के पास बैठा नहीं, तो इस कारण मन को ये शरीर ही अनुभव होता है, इसलिए मन कहता है कि तुम शरीर हो। तो इसलिए आप ध्यान का प्रयोग करो, आप निर्विचार का प्रयोग करो, है ना। आप ध्यान में क्या करते हैं? ध्यान में आप निर्विचार होकर, शांत होकर भीतर के जो अंतर आकाश है आपका, उसका उसमें आप डूबते जाते हो। तो भीतर के अंतर आकाश में आप डूबते जाओ, निर्विचार स्थिति में स्थिति में जाओ, और भीतर अभौतिक चीज आपकी क्या है, आत्मा, तो उसका आप अनुभव करो। तो मन को आपने आत्मा के आगे ले दिया, तो मन को आत्मा के आगे ले जाओ। आत्मा के आगे ले जाने के कारण अब मन बंद हो जाएगा, क्योंकि मन तो विश्वास पर ही जीता था, व्याख्या पर ही जीता था। आपने तो सत्य ही जान लिया ना, आत्मा तो सत्य है। आत्मा को कैसे आप व्याख्या करोगे? आत्मा का आप व्याख्या भी नहीं कर सकते, आत्मा को आप विश्वास भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो सत्य है। तो सत्य को आपने जान लिया तो मन एकदम से विलीन हो जाएगा, क्योंकि अब मन का कोई काम ही नहीं बचा।
व्याख्या करने के लिए मन बचा था ना, और न जानने के कारण व्याख्या करना आवश्यक था। मन आवश्यक अनुमान के लिए आवश्यक था, और आपने सच चीज़ को ही जान लिया तो अनुमान करने की कोई आवश्यकता बचेगी नहीं। आपने जान ही लिया कि आप आत्मा हो तो मन वहाँ से विदा हो जाएगा, और मन विदा हो, हो जाने के कारण आप आत्मा में स्थिर हो जाओगे और शरीर आपका एक साधन की तरह रहेगा और शरीर अपने नियम के कारण चलेगा। जब तक शरीर के अंदर सेल्स होंगे, उसका हार्ट सिस्टम होगा, उसका पाचन सिस्टम होगा, है ना, उसका श्वास प्रश्वास की सिस्टम होगी, जब तक वो काम करेगी तब तक शरीर तो बचेगा। आत्मा को जानने के कारण शरीर तो खत्म तो नहीं होगा ना, क्योंकि शरीर अपने नियम से चलेगा। चाहे आप आत्मा को जानो चाहे आप आत्मा को मत जानो, शरीर का इससे कोई लेना देना नहीं है। शरीर तो जितनी उम्र तक शरीर जीना है वो जिएगा। तो आत्मा को जानने के बाद भी शरीर तो होगा, मगर बाद में आपको ऐसा अनुभव होगा कि आप शरीर नहीं हो, आप आत्मा हो, और शरीर आपके आत्मा के आसपास एक क्रिएशन है, है ना, ये क्रिएशन है, एक साधन है, इसका उपयोग करना है। तो आप इसका अच्छा अच्छा प्रयोग करोगे और यही मुक्ति का अनुभव होगा। मित्रों, इसीलिए मुक्ति के अनुभव में दो बात आवश्यक होगी। एक, अच्छे से श्रवण करना होगा प्रवचन को, अच्छा ज्ञान को आप आर्जन करना होगा जो आपके अज्ञान को मिटा दे, और आपको ध्यान भी करना होगा ताकि आपको कुछ अनुभव भी हो जाए, वास्तविक अनुभूति भी हो जाए। ये दोनों पंख है, ध्यान और ज्ञान दो पंख है। ये अध्यात्म आकाश में जो भी पंछी उड़ना चाहेगा उसके दो पंख है, ध्यान और ज्ञान। ज्ञान के कारण आपको समझ आएगी बात और आपको ध्यान लगना सरल हो जाएगा, और ध्यान जब आप करोगे तो आपके भीतर समझने की शक्ति बढ़ेगी और आप शास्त्रों को और अच्छे से समझ पाएंगे। इसलिए जो मित्र होते हैं ना, प्रवचनों को सुनते हैं अच्छे से, उनको ध्यान लगता है और वो ध्यान का अनुभव होता है, उनको बात और अच्छे से समझ आ जाती है। दोनों को साथ साथ ही आगे बढ़ाना है, और ये दोनों को साथ साथ बढ़ाने के लिए मेरे पास कुछ प्राइवेट meditation है। इसमें दस अध्यात्म के ज्ञान के गहन वीडियोज है और पंद्रह ध्यान साधना के वीडियो है जो आपको प्रत्यक्ष आत्मा का अनुभव दिला सकती है। इन दोनों को अगर आप वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए मुझे चैट करें, उसका नंबर और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।